बिए फाइनल के बच्चों का हार्दिक स्वागत बच्चों मैं अलका जैन राज के मा विद्याले किशनगर से सयाचार्य हिंदी बच्चों मैं आपको हिंदी साहित्य के दृत्य पेपर सेकिंड पेपर जो है आपका उसमें जो गद्य साहित्य वाला पेपर है कहानी संचियन जो आपके पाठे क्रम में हैं उस पाठे क्रम में से चंद्रधर शर्मा गुलेरी की कहानी उसने कहा था का विशलेशन कर रही हूं बच्चों जैसे कि हम किसी भी साहित्य कार की जब साहित्य का अध्यन करते हैं तो यह आवशक हो जाता है कि हम उनके क्रतित्व को भी देखें उनका व्यक्तित्व और क्रतित्व पर एक द्रश्टी डालें मैं बता दूं कि बच्चों चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी का जो जन्म है वो 1883 में हुआ था और उनका सर्गवा सन 1922 में आद्धुनिक हिंदी गद्य की वेविद्यपूर्ण और गोर्व में बनाने में जिन लेखकों में ने योगदान दिया उसमें चंद्रधर शर्मा गुलेरी का नाम विशेश है गुलेरी जी के जो पूर्वज थे वो कांगड़ा के गुलेर गाओं के निवासी थे इसलिए इन्हें गुलेरी का गया इनके पिता पंडित शिवरान शाष्ट्री जैपूर के संस्क्रत कॉलेज के पिंसिपल थे गुलेरी जी का जन्म एक अच्छे सम्रद और विद्या संपन परिवार में हुआ था इसलिए ये बहुत उतकत कोष्ट के विद्वान और अलोकिक प्रतिवा के धनी थे इनकी मेधा और प्रतिवा का कोई बराबरी नहीं थी इन्हें पुरातत को इतिहास, दर्शन, भाषविग्यान, सायत्यादी सभी विश्यों पर इनकी घहरी पैट थी इन सभी विश्यों पर इन्होंने महत्पुन निबंद भी लिखे जिसमें पुरानी हिंदी निबंद इनका एतिहासिक मैत्व रखता है वे हिंदी, संस्कृत, पाली, प्रकर्थ, अप्ठभरंश, बंगला, मराथी, आदी भाषाओं के पंडित थे तथा उन्हें अंग्रेजी, फ्रेंच, जर्मन और लेटिम भाषा का भी अच्छा ग्यांग था बच्चों 20-21 वर्ष की अलपायू में गुलेरेजी ने जैपुर समालोशना नामक पत्र का संपादन करके हिंदी समिक्षा को आगे बढ़ाया था हिंदी साहित्य के शेत्र में कुशल संपादक, प्रवुद्ध निबंदकार और असाधरन कहनिकार के रूप में आप प्रसिद रहे और शोद विद्वान के रूप में भी गुलेरी जी का हिंदी साहित्य में महत पुरिस्तान है ऐसे उद्भट विद्वान और प्रबुद्ध वहशा विद्ध का कुशल और सफल कानिकार होना उनकी विलक्षन प्रतिभा एवं जागरुक सामाजिक चेतना का दियोतक है ने संदे ऐसे विलक्षन प्रतिभाशाली विसाहित्यकार प्रतेक युग में विल्ले ही हुआ करते हैं जो अपने समय से आगे बढ़कर नूतन कला, नूतन शिल्प, नूतन रशना पदती और नूतन दिष्टि कौन का उमेश करके आगामी युग के आलोग इस्तम बन जाते हैं गुलेरी जी ने अपने जीवन काल में तीन कहानिया लिखी सुखमय जीवन बुद्धु का काटा और उसने कहा था सुखमय जीवन उन्हें 1911 में लिखी थी जो भारत मित्र नामक पत्र में प्रकाशित तुई बुद्धु का काटा उनकी व्यंग कहानी थी और उसने कहा था कहानी उनकी 1915 में सरस्वती पत्रिका में छपी थी जो हिंदी की सरस्रेष्ट कहानियों में आती है उनकी कुछ रचनाएं गुलेरी गिरन्थावली के नाम से नागरी प्रचार्णी सवाकाशी द्वारा प्रकाशेत हुई है उसने कहा था कहानी तीनों में श्रेष्ट हैं कहानी में प्रोड़ता, परिपक्वता और रचना कोशल का जो सपस्ट परिचे मिलता है वह अन्य किसी कहानीकारों में नहीं कहानियों में व्यंग है, शुक्ष्ण चरित चित्रण है देशर शब्दों का प्रयोग इन्होंने किया है वातवरण को सश्टी करने में आपकी जो कहानिया हैं, उसकी भाषा जो है वो वातिसरल, कोमल और भावनकूल गुणों से युक्त है श्री गुलेरे जी ने उसने कहा था कहानी जो लिखी थी, जो काफी चर्चित रही जिसे मील का पत्थर भी कहा गया ये उनकी अमर कहानी है, और ये कहानी जो है सर्श्रेष्ट और अध्रित्य रचना है ये उनकी कीर्थी का आधार इस्तंब है हिंदी कहानी के विकार्स में उसने कहा था कहानी मील का पत्थर मानी गई और इस बात की प्रसंसा करते हुए आचारे रामचंद्र शुक्ल ने अपने हिंदी साहित्ति के त्याश में लिखा भी कि इससे पक्के यथारत्वाद के बीच सुरूची की चरम मर्यादा के भीतर भावुक्ता का चरम उतकर्ष अत्यंती निपुनता के साथ संफुटे तुई है घटना ऐसी है जैसी बराबर हुआ करती है पर उसके भीतर से प्रेम का जो स्वर्ग्य स्वरूप ज्ञाकरा है केवल ज्ञाकरा है निर्लज इस्ता के साथ पुकार्या करहा नहीं रहा काहनी भर में कहीं प्रेम की निरलज, प्रगल्पता, वेदना की विवत स्विक्रती नहीं है सुरूचु के सुकुमार से सुकुमार स्वरूप पर कहीं आघा तक नहीं पहुंचती इसकी घटनाएं बोल रही हैं, पात्रों को बोलने की अपेक्षा नहीं है इस तरह शुक्र जी ने इस कहानी की प्रशंसा की है शिरी डॉक्टर नगेंद्र जी ने भी गुलेरी जी की उसने कहा था कहानी को हिंदी की सरस्वेष्ट कहानी कोशित करते हुए लिखा कि सुकमे जीवन में गुलेरी जी की कहानी कला का शैशव है तो बुद्दू को काटा मैं किशुर आवस्ता और उसने कहा था मैं आका वे पूरी तरह से पूर्ण पोशित हो गई है डॉक्टर लक्षमी नारेन लाल ने कहा कि इस कहानी का क्रमर्श गुलेरी जी की कला के विकास और उतकर्ष की प्रतिक मानते हुए कहा कि हिंदी कहानी के इस शैशो काल में कहानी की इतनी समूचित और कलात्मक भाषा शैली और प्रभा देना गुलेरी जी के कहानी कार्व्यक्तित्व की अपूर्व शमता है जिस समय प्रेमचंद और प्रसाथ कहानी के प्रारंबिक काल में कहानिया लिख रहे थे उस समय गुलेरी जी ने इन कहानीों की शिष्टी में कहानी कला के विद्वानों और पाठक दोनों को आश्चरे में डाल दिया था इसी प्रकार हिंदी के जो आधुनिक सुप्रसित कहानी का राजिंद्र यादव है उन्होंने अपने पुस्तक्स कहानी स्वरू पर सम्वेधना में प्रारम में ही कहा कि हिंदी की पहली मौलिक और कलापुर्ण कहानी चंद धर्शर्मा गुलेरी की उसने कहा था है उससे ही यहां की आधुनिक कहानी का प्रारम मान लेना चाहिए इस प्रकार हम कहें तो यह सारे ही उप्विक जित्ते भी विद्वान हुए हैं उनके विचारों से हिंदी के प्रथम मौलिक कहानी का पंडित चंद धर्शर्मा गुलेरी जी ही है जिनों ने कहानी की जो शेशा अवस्ता होती है उसी में ही केवल कलात्मक विकास की और नहीं अगरसर ही नहीं किया बल्कि उसे नूतन संवेदना से भी परिपून किया उसकी शैली और शिल्प में नूतन कौशल से संपन किया उसको मानविय तत उसे सुसजित किया उसे कलात्मक शेश्टता प्रदान की उसमें रस का पूर्ण परिपाक किया उसे रशना विधान की कला से विलक्षन रूप दिया उसे विद्वानों खटनानाओं और चरित्रों के सफल समजस्य से से चित्ताकर्शन बनाया और फ्लेश बैक जिसे हम हिंदी में कहें पूर्व दीपती जो फ्लेश बैक की नूतन शैली है उसमें संपन किया उसमें सजीव वातावरन की शिष्टी करके उसे यथार्त रूप प्रदान किया उसमें लाक्षनिक भंगीमा का चमतकार उत्पन करके उसे सेहर्द्य समवेद्य बनाया और उसके इती व्रत को अपने मौलिक ताने बाने से सांकेतिक प्रकरती दुआरा ऐसा बुना कि कहानी अपनी आरंबिक अवस्ता में ही प्रोड़ता को प्राप्त हो गई उसने विद्वानों के सम्मुख सच्मुच एक विलक्षन आश्चरे खड़ा कर दिया आज भी उनकी अमर कहानी उसने कहा था आदुनिक कहानी के शेत्र में मूधने स्थान परिस्तित हैं उसने कहा था शीर्शक कहानी एक सर्ष्ष्ट कहानी है इस कहानी में लेखक ने अम्रसर के बजार से लेकर युद्ध की इस्तित्त का जो कथावस्तु पहुँचाया है गुलेरी जी ने लेहना सिंग बोदा वे सुबेदा हजारा सिंग की होरा को मुख्य पात्र बना कर युद्ध की परिस्तितियों और परसपर संबंदों वचन वद्धता का रोचक वर्णन किया है इस कहानी में लेखक लेहना सिंग के चरित्र को एक निश्चल प्रेम, प्रण प्रपालन, त्याव भावना, करतवे भावना, देश प्रेम तथा वीरता से जो भावन के रूप में अमर हो गया है, लेहना सिंग अपने बाल प्रेम के लिए अभूत पूर्ट्याग करता है और अपने प्राणों की आहूती देकर सुब्यदारनी की पती और पुत्र की रक्षा करता है ऐसा विशुद्ध प्रेम और ऐसा विलक्षन करतवे निश्टता अन्यतर किसी भी कहानी के नायक में जल्दी से द्रिष्टी गोचर नहीं होती प्रतिपाद्य विशे और रश्ना शिल्प की द्रिष्टी से ये कहानी बहुत ही अनूठी है कहानी में लेखक ने आकर्शक प्रारंब और विश्वश्निय विकास ततरा करोणा पून अन्त की श्रिष्टी की है कथा सुत्रों को परसपर जोडने तता पात्रों की चरित्र गत्विशेष्टाओं के उद्घाटन में समर्थ समवाद अमरत्सर से लेकर सुदूर फ्रांस की युद्ध भूमी के वातावरन का सजीव अंकन और पात्र तथा इस्तिती के अनुरूप भाषा प्रयोग इस कहानी की शिल्पगत विशेष्टाएं हैं पूर्बह भास शैली जिसे हम कहें फ्लेश बैक का सफल प्रयोग हिंदी में पहली बार इस कहानी में हुआ है व्यंग का पुट, शुक्ष, चरिचित्रन, देशज, उर्दू, पंजाबी शबदों के प्रयोग दुआरा वातावरन की श्रिष्टी, सरल, सहेज और मुहावरेदार भाषा इस कहानी के विशेष गुन है इस प्रकार अपनी गुरूता, महता, गंबीरता और प्राणवता के कारण यह कानी तातकल्म कहानियों में आध्यत्य है, विलक्षन है, अनुपम है और आज तक इन हिंदी कहानी के शेत्र में यह है अपना स्थान शिर्ष पर रखती है, सर्वोत्तम है तो इस प्रकार जो है गुलेरी जी का व्यक्तित्व और कर्तित्व साथ में उसने कहा था कहानी का जो शारांस है, मूल संबेद है, वो हमने जाना अब हम आगे कहानी के मूल रूप का विशलेशन करते हुए उसका विवेचन करेंगे चारित्रिक द्रिष्टी से धन्यवाद